नमस्कार दोस्तों, आज मैं यादवों के सर्ताज बीर लोरिक जैसे बीर महापूरुस को जिनको कभी भूलाया नहीं जा सकता, उनके बारे में इस वीडियो के माध्यम से बताने का प्रयास करूँगा, आप लोग बने रहे अंद तक, तो चलिए सुरू करते हैं, दोस्तों, बीर लोरिक, उनका जन्म बलियां जन्पत के गवरा गाउं में एक यादव परिवार में हुआ था, जो बहुत ही बहादूर और बलसाली थे, उनकी तलवार 85 मन की थी, उनके बड़े भाई का नाम सवरू था, बीर लोरिक में हजारों आदमियों का बल था, बीर लोरिक के ख्याती का गुरगान यादो लोग लोरिकी के माध्यम से करते थे, और आज भी करते हैं, जो वर्तमान समय में देखने को और सुनने को मिलता है, जिसमें अगोरी के राजा मुलागत के अधीन मेहर नाम का अहीर रहता था, और इसी मेहर की अंतिम सात्मी लड़की मजरी थी, जो बहुत ही सुन्दर थी, और इस लड़की पर राजा मुलागत की बुरी नजर पड़ी थी, और वह राजा इस लड़की को महल में बल पुर पेहर ने अपनी लड़की मजरी की साधी लोरिक से तैंकर दी लेकिन लोरिक को पता था कि बिना मुलागत को पराजित किये मजरी से साधी नहीं कर पाएंगे। अतह लोरिक युद्ध की तैयारी के साथ बलियां से बरात लेकर सोन भधर के सोन नदी पर पहुँच गए। किले तक जा पहुँची तदो परांत भीसर युद्ध हुआ उसमें इतनी खून की धारा बही कि अगोरी से निकलने वाले नाले खून से भर गए जिसकी वजह से आज भी उस नाले का नाम है रुधिरा नाला जो वहां पर आज भी प्रसिद्ध है और इस युद्ध में इतनी गर्दने कटी थी कि गर्दनो का एक टिला बन गया था जहां टिला वणा था उस अस्थान के पहाड का नाम नरगटava नाम से आज भी प्रसिद्ध है इस युद्ध में मुलागत और उसकी सारी सेना और उसका अपार बलसाली हा थी इनरावत भी मारा गया इन रावत हाथी को तो स्वयम लोरिक ने घुमा कर नदी में फेंक दिया जिसका प्रतीक चिन्ध आज भी वहां जिवन्त मिलते हैं इस महान भी सर्युद जीतने के बाद मजरी की बिदाई हुई मजरी की डोली जब मरकुंडी पहाड़ी पर पहुंची तब नव विवाहिता मजरी ने लोरिक के अपार बल को फिर से देखने के लिए लोरिक को चुनवती देती हुई करती है कि आप कुछ ऐसा करो जिससे यहां के लोग याद रखें कि लोरिक और मजरी कभी किस हर्थ तक प्यार करते थे इतना सुनने के बाद लोरिक करते हैं कि बताओ क्या करूं जो हमारे प्यार की अमर निसानी बन जाए मजरी लोरिक के तरफ चहरा करते हुए मुश्कराती हुई एक पत्थर को दिखाती है विशाल पत्थर को और कहती है कि आप इस विशाल सिला को एक ही बार में दो खंड कर दीजिए बीर लोरिक ने तलवार से उस विशाल सिला खंड को वैसा ही कर दिया तब मजरी ने सिलाखंड पर अपने मांग का सिंदूर लगाया जो कुछ आउस्वरों पर यह सिंदूर आज भी चमकता है वह सिलाखंड आज भी वहां मवजूद है लोग जाकर उनका दर्शन करते हैं जो बीर लोरिक और मजरी के प्रेम को दर्शाता है दोस्तों बीर लोरिक के बारे में हम तो कुछ भी नहीं बताए इनके बारे में तो बहुत सी बाते हैं बहुत सी बीरता की बाते हैं जिनको इतने कम समय में बता पाना मुश्किल है इसके लिए कम से कम दो चार सपताह लग सकता है पूरा गुरगान गाने के लिए मैंने तो इनका एक समरी प्रस्तुत किया ये समरी भी आप लोगों को अच्छा अवस्य लगी होगी थोड़ी बहुत जानकारी आगे के लिए उस्सा वर्धन करेगी दोस्तों दुख की बात है कि इस महापुरुस के बारे में इतिहास में कहीं अस्थान नहीं दिया गया थोड़ा बहुत अस्थान मिला है तो बस यादों के वज़े से मिला है वो भी लोर्की के माध्यम से लेकिन कुछ खुसी भी है वर्तमान समय में आप डिस्कवरी आफ इंडिया जवार लाल नेरु की उसमें इस महापुरुस के बारे में वर्तमान है ये हम लोगों के लिए बड़े खुसी की बात है अंत में हम यहीं कहेंगे कि धन्य हो यदुवनसी बीर बीर लोरी आपको मेरा सत सत नमन प्राम जय यदुवनसी जय भारत जय माधव